सिक्किम नॉर्थ ईस्ट इंडिया का एक पॉपुलर टूरिस्ट डेस्टिनेशन है और अगर आप सिक्किम जाते हो तो nathula pass जाना ऑलमोस्ट गिवन होता है। ठंड में बर्फ से घिरी हुई ये जगह इंडियन एंड चाइनीज आर्मीज के चार बॉर्डर पर्सनल मीटिंग पॉइंट्स में से एक है। यहाँ जब लोग जाते हैं, एक कहानी सबको बताई जाती है, एक सिपाही का जिनका नाम है harbhajan singh. सिंह का जन्म हुआ था कपूरथला डिस्ट्रिक्ट के एक गांव में और उन्होंने 20 साल की उम्र में पंजाब रेजिमेंट में अपने आप को एनरोल किया। जब वो सिक्किम में अपनी यूनिट के साथ तैनात थे 1968 में, उनकी डेथ हुई उसी साल के 4 अक्टूबर को। वो तुकुला से डोंगचुइला जा रहे थे और खच्चर के एक झुंड को एस्कॉर्ट कर रहे थे जब वो फिसल गए और एक नाले में गिर गए। पानी की धारा उनके शरीर को 2 किलोमीटर नीचे की ओर ले गई। कहा जाता है कि उनका शरीर 3 दिन बाद मिला था और पूरे सेना सम्मान के साथ उनका अंतिम संस्कार किया गया था। ऐसा भी कहा जाता है कि वो अपने साथी सैनिकों के सपनों में प्रकट हुए और उनसे उनके लिए एक समाधि बनाने के लिए कहा। उनके यूनिट के लोगों ने एक समाधि बनाई और जहाँ पे अभी एक मंदिर बना हुआ है। ये माना जाता है कि baba harbhajan mandir में रखा पानी बीमार व्यक्तियों को ठीक करने में सक्षम है, इसलिए भक्त बीमार लोगों के नाम पर यहाँ पानी की बोतलें छोड़ के जाते हैं और फिर इस पवित्र जल को बीमारों को पिलाते हैं। टूरिस्ट की सुविधा के लिए baba harbhajan singh की समाधि को वहां से शिफ्ट करके एक दूसरा मंदिर बनाया गया जिसको न्यू बाबा मंदिर कहा जाता है। इंडियन army के यूनिट्स जो यहाँ पोस्टेड होते हैं बाबा की ब्लेसिंग सीक करते हैं और मानते हैं कि आने वाले अटैक्स के बारे में वो उन्हें आगाह करेंगे। army ने उनको ऑनरेरी कैप्टन के दर्जे तक प्रमोट भी किया है और हर साल 14 सितंबर को उन्हें एनुअल लीव भी दी जाती है और एक पे चेक उनके घर वालों को भी भेजा जाता है। 2006 को उन्हें ऑफिशियली रिटायर किया गया। आज भी ये माना जाता है कि उनके मृत्यु के 48 साल बाद कैप्टन harbhajan singh अपने ड्यूटी पर है और रात में घोड़े की पीठ पर चाइना के साथ लगी सीमा की रक्षा करते हैं। इनफैक्ट चाइनीज भी अपने साइड पे एक सीट बाबा के लिए खाली छोड़ते हैं फ्लैग मीटिंग्स के दौरान, out of respect. North east India के बारे में ऐसे और इंटरेस्टिंग कहानियाँ और किस्से अगर आपको जानने हैं तो प्लीज़ हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स पर फॉलो करें। नमस्कार।